अगर्ण मानिग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे कुछ प्रैक्टिकल प्रोब्लम संग प्रैक्टिकल प्रोब्लम एड़ेटिटो सेट्स उसके लिए आपको कुछ फर्मॉले याद होने चाहिए जो नेसेसरी हैं वो फर्मॉले भी हम याद कर लेते हैं हमी यह आपके पास कोई सेट ए है यह आपके पास कोई सेट भी है जिस पॉर्षन को मैं शेड़िट कर रहा हूं यह हमने पड़ाएवन डाइग्राम में यह शेड़िट पॉर्षन किसको रिपेजन करता है अब जिसको मैं शेड़िट कर रहा हूं यह शेड़िट पॉर्षन किसक नियुक्त सब्सक्राइब इस अधाय प्रेटरी देखू थे सारा शेलिए पोश्चन यह यह और यह तिनों पाट किसको रिपजन करते हैं ए यूनिय तो फॉस्ट फ़र्मला इस नमबर ओफ एनिमेंट प्रेजंट इन ए उनियन पी इस इक्वल टू बैंड डाइग्राम से याद रख सकते हैं। 2nd formula is number of elements present in A अब आप देखें यहाँ पर A portion किन दो portion से मिल कर बना है? यह आपका सारा यह है किस से मिल कर बना है? A-B से और A intersection B से इसका formula क्या है? number of elements present in A-B plus number of elements present in A intersection B अगर मैं अब को देखू तो NB हमारा किन दो पोर्शन से मिलकर बना है NB-A और A intersection B तो next formula is NB number of element present in B-A plus number of element present in A intersection B last and important formula अगर इन दोनों से अगर मैं यहां से N A-B के वर्यू निकाल के इसमें रख दू NB-A के वर्यू निकाल के यहां रखती जाए तो formula आपका N A union B का formula हो जाता है N A plus N B minus N A intersection B एक और important formula है number of element present in A complement union B complement D Morgan से हम लगाएंगे जो और निकल क्या था A complement union B complement के इसके इकल होता है A intersection B का whole complement और A intersection B का whole complement कहां से निकलेगा हमारा A complement union B complement is equal to क्या होगा number of element present in A intersection B का whole complement और किसी भी जीज़का complement कहां से निकलता है N U minus N A intersection B और किसी भी जीज़का और किसी भी जीज़का प्रेक्टिकल प्रॉब्लम को solve करेंगे लिए चलिए कुछ प्रॉब्लम हम लेके चलते हैं और फर्स प्रॉब्लम है हमारे पास फर्स प्रॉब्लम है हमारे पास number one question number one है हमारे पास आपके पास given है we have एक तो N A आपके पास है 28 N B आपके पास given है 32 and N A union B आपके पास है 50 then find आपको निकालने के लिए का गया है find N A intersection B means number of element present in A intersection B अब आप देखिए जो चीज़ आपको find out करनी है वो किस फर्मले में आपको नजर आ दिया N A N B N A union B and A intersection B भई फर्मला आप चूज कर सकते हैं आपने देखा फर्मले में चारों चीज़े है तो हम बताएंगे में आ रह देते हैं N A union B किसके इकवल है 50 N A कितना है 28 N B कितना है 32 और N A intersection B आपको find out करना है then 50 is equal to कितना होगा 60 minus में N A intersection B तो N A intersection B किसके इकवल आया 60 minus 50 that is 10 यह हमारा answer आगया just easy question next question दिखते हैं जैसे हमारे पास question number second इन ने group of 50 percent इन ने group of 50 persons 14 drink tea 14 drink tea but not coffee but not coffee and 30 drink tea and 30 drink tea find how many drink tea and coffee both how many drink tea and coffee both and second question is how many drink coffee but not tea अब इसका solution करेंगे सबसे पहले तापको पता होना चाहिए जब भी आपके पास group दे दिया जाए ग्रूप means यानि की वो क्या होगा आपके पास universal set and drink tea but not coffee means एवो टी तो पीता है लेकिन coffee नहीं पीता तो एक इससे रिप किसको रिपेजन कर रहा है ए माइनस भी पो डिफेंस आप टू सेट तो गीवन आपके पास भी हैव कि इसमां बता जिने की टी वाले सेट को तो थो एक टी से रिपेजन करेंगे और coffee वाले साट को सी से let tea represent let tea represent the person who drink tea and see represent the person c c set कह सकते हूं आप t set कह सकते हूं तो let set t represent the person who drink tea and set c represent the person who drink coffee then हमारे पास we have आपके पास एक दे दिया number of element present in universal set 50 क्योंकि हमारे पास जब भी जो group दे दिया, group दे दिया means survey दे दिया और survey के इसको represent करता है universal set को 14, drink tea but not coffee यानि कि number of element present in t-c that is 40 and 30, drink tea and nt is equal to 30 अगर आपके पास आजा है tea only drink tea but not coffee or we can say that tea only, tea only means वो tea पीता है लेकिन coffee नहीं पीता, बोथ हार the same things then first आपको find out करना है how many drink tea and coffee both तो first is आपको find out करने है number of element present in a intersection b and second आपको find out करने है who drink coffee but not tea that is nc minus t अब देखिए आपको किस किसी की requirement होगी आपर सबसे पहले आपको चाहिए n, a intersection b, sorry, nt intersection c आपर हमारे जो set है होगी इससे represent t और c से आपको nt intersection c चाहिए तो उसके लिए formula देखिए first को हम solve कर रहे हैं first part को we know that हमने पढ़ा था n a is equal to क्या होता है हमारे पास n a intersection b जोगा आपके पास n a किसके equal है n a intersection b plus n a minus b n a minus b plus n a intersection b plus n a minus b तो वहाँ पर तो a और b में था यहाँ पर t और c में अगर हम देखिए तो that is n t किसके equal होगा n t minus c plus n t intersection c n t आपके पास given है n t की value कितने दे रखिए 30 t minus c कितना है 14 तो n t intersection c आप इसली find out कर सकते हों क्या आजएगा 30 minus 14 that is 16 तो n t intersection c का अंसर क्या है आपके पास 16 now we solve second part second part में आपके यह n c minus t उसके लिए फिर हमारे पास एक formula था we know that अब देखे जिसमें सारे आते हैं n a union b किसके equal होगा n a a minus b plus n b minus a plus n a intersection b that is अगर t और c की form में देखे तो formula क्या बनेगा मारे पास n t union c is equal to n t minus c plus n c minus t plus n t intersection c तो अगर हम देखे तो n t union c हमें पता है t union c अगर आपके पास universal set है और otherwise आपके पास given नहीं है तो यही किसको represent करेगा t union c को क्योंकि t union c क्योंकि हमें पता है n a union b is always less than equal to n u तो यहाँ पर universal set किसको represent कर रहा है उनकी union को n t union c कितना है आपके पास given 50 t minus c t आपके पास कितना है given 14 c minus t आपको find out करना है और t intersection c कितना है आभी हमारे पास 16 तो आगा 50 minus में 30 and c minus t तो कितना हमारे पास 20 c minus t मतलब वो आगे हमारे पास जो कोफी को तो drink coffee but not tea let us take last example question number 12 question number 12 question number 12 question number 12 हमारे पास है is survey of 500 television viewers produce the following information 285 watch football 195 295 वाच होकी 115 वाच बॉसके प्रेयोगी मतलब तीन ट्रेक गेम की आपर बात कर रहा है तो उसको रिपेजन कर देखते हैं 12 फोर्शन में लेट सेट एबी सी रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट टेलिविजन व्यूवर्स वू वॉच वू वॉच फूटबॉल होकी एंड बास्केटबॉL एंड अकोर्ण तो बास्केटबॉल जो गीवन आपके पास हो उप्रक लेखते हैं सर्वे है 500 अलीजन तो नोट वॉच अनी अफ तरी गेम वावनी इन ए सर्वे अफ तूहंड़ एंड़ यानिकी एंड़ेटी फाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइफाइ and A intersection B वो कितना होगा आपके पास 70 50 watch hockey and football and B intersection C hockey and basketball वो आपके पास कितना है 50 50 do not watch any of the three games एनि कि A intersection B intersection C जो टीनों में से किसी को भी like नहीं करते नहीं करते तो क्या होजएगा I complement intersection B complement intersection C complement वो अमारे पास कितना आगया 50 how many watch all the three games so first question आपको find out करना है and A intersection B intersection see how many watch exactly one of the three games next आपको find out करना है how many watch exactly one of the three games इनकी जो सर्फ एक game को watch करते हैं आप देखिये अब इसको कैसे करेंगे हम first को solve करते हैं D Morgan's law according to D Morgan's law हमें निकालना है A complement intersection B complement intersection C complement यह में find out करना है ते किसके equal होगा यह होगा N U minus में N A intersection B intersection C और यह आपके पास कितना है 50 ते किसके equal होगा D Morgan's law के according यह हमारा equal होगा यह equal होगा N A union B union C का whole complement और तो फिर यह किसके equal होगा N U minus में N A union B union C और is equal to कितना आपके पास 50 देखिये दो बार से देखिये इसको फिर से आपको बताते है फिर्स्ट कोशिन में आपको find out करना था N A complement intersection B complement intersection C complement तो D Morgan's law के according किसके equal होगा N A union B union C का whole complement और किसी बीचिस का whole complement कैसे मिकलता है N U में से उसको minus करके तो जाएगा N A union B union C अब इसनकी value और is equal to कितना देखिये आपके पास 50 अब N U की value कितनी आपके पास 500 N U कितना है हमारे पास 500 minus में N A union B union C का formula में पीचे बताना बोल जाए पर मैं आपको यहां पर बता रहता हूं वह formula होता है N A अब सारी values आप यहां पर रख दीजिए 500 minus में N A कितना आपके पास 285 plus में N B कितना है 195 N A 285 N B 1 N A 285 N B 195 N C 115 तो plus में 115 minus में N A intersection B 70 minus में N A intersection C 45 minus में N B intersection C 50 और यह आपको find out काना है और plus में A intersection B intersection C तो आपके पास आजएगा N A intersection B intersection C is equal to आजएगा 500 minus 7 बैके टोपन करेंगे तो साइन चीरी हो जाएगी minus 195 minus 115 plus 70 plus 45 plus 50 that is this gives result 20 तो अंसर हमारा कितना है हमारे पास 20 जो next part हम करेंगे यह किसके अलप से करेंगे when diagram की help से हमने next question करेंगे तो when diagram में हमारे पास 3 set है तो 3 set को represent कर लीजिए यह set आपका A है यह set B है और यह set क्या है C A मतलब football B मतलब hockey और C मतलब basket ball तो यह जो है किसको represent करा है जो तीनों game खिलता है जो तीनों game खिलता है भी अभी हमने निकाला हो कितना हमारे पास 20 कितना हमारे पास वो 20 who play all the three games NA intersection B intersection C क्या result देता है मैं who play all the three games 20 और नहीं इसको हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं फार्मूले बेस से उसी से कर लेते हैं तो next है हमारा we have to find second second में आपके पास है जो सर्फ एक game खिलता है तो वो जाएगा NA intersection B आपके WhatsApp plus N A compliment intersection B compliment intersection C